Hey all right and welcome to all in today's the Hindu news discussion. Now daily के बेसिस पर हम पेज वाइज डिस्कशन करते हैं और हर एक पेज से जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ रहती है प्रीलिम्स और UPSC मेंस के लिए उसको हम डिस्कस करते हैं। यूनिक एनालिसिस इसलिए रहता है क्योंकि जो भी डिस्कशन करते हैं वो नोट्स के फॉर्म में करते हैं और ट्रिगर पॉइंट ये रहता है कि पिछले पाँच साल के प्रीवियस ईयर UPSC मेंस के क्वेश्चन को लेकर और UPSC प्रीलिम्स के प्रीवियस ईयर पेपर को लेकर हम एनालिसिस करते हैं। आज के न्यूज़पेपर में बहुत कुछ जानने को है, जैसे नाबार्ड के बारे में जानेंगे, लोक अदालत के बारे में एक पूरा एडिटोरियल पब्लिश हुआ है उसको जानेंगे, क्या उसका डिसीजन बाइंडिंग रहता है या नहीं प्रीलिम्स के बेसिस पर भी और मेंस के बेसिस पर अब तक कितने केसेस सॉल्व हो चुके हैं, उसके लिए कोई कमेटी है क्या, राइट। कार्बन न्यूट्रलिटी क्या होती है, आपको डेफिनेशन जो क्लियर है UPSC मेंस के बेसिस पर आज हम नोट्स के फॉर्म में देंगे क्योंकि कार्बन न्यूट्रलिटी के डेफिनेशन एक एग्जैक्ट नहीं दी हुई है। आ, हम यहाँ पर आज आपको कार्बन न्यूट्रलिटी को भी एक्सप्लेन करने वाले हैं। फिर उसके बाद रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया अभी आ, उसकी मॉनेटरी पॉलिसी स्टांसेस क्या होते हैं उसको भी एक्सप्लेन करेंगे। बट विदाउट मूविंग फर्दर आपको टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेनी है, सर्च बॉक्स में टाइप करना है at the rate P R publication, तो आप इस फ्री ग्रुप से ज्वाइन हो जाएंगे। बहुत सारे बच्चे जो पूछते हैं डेली के बेसिस पर आंसर राइटिंग का आ, जो है <clears throat> जो एनालिसिस होता है आंसर राइटिंग का, उसकी मॉडल कॉपी भी मिलती है क्या? यस, इस फ्री ग्रुप में मिलती है और डेली के बेसिस पे एक क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जाता है, तो आपको इस फ्री ग्रुप से UPSC मेंस की तैयारी डेली के बेसिस पे हो जाएगी, राइट। उसके साथ साथ आप pr publication के paid courses को ज्वाइन कर सकते हैं, ये सभी प्लान्स आप ले सकते हैं। इसके साथ साथ सुपर फिफ्टी का भी बैच है ट्वेंटी ट्वेंटी टू का, वो भी आप ले सकते हैं। ईयरली प्लान है फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ का, ये सब आप चीज़ें इसमें अवेल करेंगे। आंसर राइटिंग है, हिंदू के नोट्स हैं, N C E R T six to twelfth notes हैं, फोन गाइडेंस आपको मिलेगी, N C E R T test series भी है, CSAT का वीडियो कोर्स भी है। लेना बहुत सिंपल है, दिए गए नंबर पर google pay फ़ोन पे करना है, जो भी पेमेंट करेंगे उसकी स्क्रीनशॉट सेम नंबर पर व्हाट्सएप करनी है और हम आपको अपने टेलीग्राम के प्राइवेट ग्रुप से ऐड कर लेंगे, जहां पर सभी मटेरियल आप पूरे एक साल का एक्सेस कर पाएंगे और आगे आने वाले एक साल का मटेरियल भी आप एक्सेस कर पाएंगे। नाउ स्टार्ट करते हैं आज का न्यूज़ डिस्कशन। सबसे पहले देखिए, पिछले चौबीस घंटे में करीबन करीबन डेढ़ लाख जो केसेस हैं वो रजिस्टर हुए हैं, छह सौ से ज़्यादा लोगों की डेथ हुई है। तो आप समझ सकते हैं कि कितना ज़्यादा सीरियस प्रॉब्लम हो चुकी है। अभी तक सब लोग अवॉइड कर रहे थे, बट सेकेंड वेव आने वाली है कोरोना वायरस की, वही लॉकडाउन पूरा फिर से आपको फेस करना पड़ेगा जो हम एक साल पहले फेस कर चुके हैं। ठीक है, मैं बोल रहा हूँ बट अनफॉर्चुनेटली ये हमें फेस करना पड़ेगा अगर हम बहुत सारी चीज़ों को अवॉइड नहीं करते हैं तो, राइट। उसके बाद सेकंड जो न्यूज़ है वो है आरबीआई ने अभी जो पॉलिसी रेट है वो अनचेंज किया है। रिजर्व बैंक की देखिए मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी होती है। अगर मैं कहूँगा भारत में अगर महंगाई को कंट्रोल करना है, कितने रेपो रेट करना है, कितना रिवर्स रेपो रेट करना है, ये सब चीज़ें जो चेंजेस होते हैं बड़े बड़े इकोनॉमी में इम्पैक्ट करते हैं, वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी कि हर एक सेंट्रल बैंक भारत के लिए है रिजर्व बैंक, उसकी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जो होती है वो रेपो रेट को अनचेंज फोर परसेंट में किया है। रेपो रेट क्या होता है, देखिए एक होता है रेपो रेट, एक होता है रिवर्स रेपो रेट, ठीक है। रेपो रेट में क्या होता है, जहां पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से अदर अरब बैंक जैसे State Bank of India, Punjab National Bank, ठीक है, ये क्या लेते हैं, रुपए लेते हैं, ठीक है। और जिस इंटरेस्ट पर रुपए लेंगे उसी को कहेंगे रेपो रेट, ठीक है। और देखो एक्चुअल में जो Reserve Bank of India repo rate set करती है, ठीक है, रेपो रेट सेट करती है, वो फाइनल हमको भी इम्पैक्ट करता है। कैसे? अगर अगर रेपो रेट कम कर दिया गया, ठीक है, रेपो रेट जो है कम कर दिया गया या बढ़ा दिया गया, ठीक है, अगर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कहेगा कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया या पंजाब नेशनल बैंक सपोज कहा कि हमें पाँच करोड़ रुपए चाहिए, ठीक है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का ने कहा कि चलो ले लो कोई दिक्कत नहीं है, बट मैं रेपो रेट आपको सात परसेंट के बेसिस पे दूंगा, मतलब आपको सात परसेंट का इंटरेस्ट चुकाना पड़ेगा। अब वही खेल स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और पंजाब नेशनल बैंक हमसे भी खेलते हैं कि अगर हम लोन लेने गए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से, ये बोलेंगे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने तो हमें सेवन परसेंट दिया है, हम भी आपको एट परसेंट तो देंगे ही देंगे, आपको आठ प्रतिशत इंटरेस्ट चुकाना पड़ेगा। अगर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने बोल दिया है कि चार प्रतिशत है, जो कि न्यूज़ में भी है, तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया या पीएनबी भी हमें सस्ते लोन देगी। तो अभी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अभी सस्ते लोन क्यों, रेपो रेट क्यों कम किया गया होगा, आप सबको पता है, क्योंकि हम लोन लेंगे, डिमांड बढ़ेगी, सप्लाई बढ़ेगी, इस तरह से इकोनॉमी बूस्ट होगी, ठीक है। तो ये पूरा रीज़न रहा और अभी तक एकोमोडेटिव स्टांस ही अपनाया है, ठीक है। अब सेम जो न्यूज़ है वो एडिटोरियल में भी पब्लिश हुई है, तो हम दोनों को एक साथ समझाते हुए आपको जो है डिस्कशन देंगे, राइट। देखिए सबसे पहला जो एडिटोरियल है वो भी इसमें यही है कि फोर परसेंट अनचेंज रेपो रेट कर दिया गया, ठीक है। ग्रोथ सपोर्टिव अभी यहाँ पर है, मैंने कहा ग्रोथ सपोर्टिव क्यों, मैंने जैसे बोला इंटरेस्ट रेट आपको भी तो कम दामों में मिलेंगे, है ना। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अगर बैंकों को कम दामों में रुपए देने की बात की है तो आपको भी अब स्टेट बैंक ऑफ इंडिया या दूसरे बैंक जो है कम दामों में लोन देंगे। अब इससे क्या होगा, आप लोन लेने जाएंगे, आप कहेंगे नहीं मैं बाइक खरीदता हूँ, मैं कार खरीदता हूँ, बस वहाँ से बिहाइंड से सप्लाई डिमांड बढ़ेगी और इस तरह से इकोनॉमी हमारी बूस्ट हो जाएगी। बट जो नेगेटिव चीज़ है कि यार इतने साथ साथ को, कोविड नाइन्टीन का सेकेंड वेव तो आने वाला है, उसके साथ साथ परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स जो कि एक सर्वे बेस्ड होता है जहां पर शॉपकीपर से ही पूछा जाता है आपकी कितनी सेल हुई थी, वो घट रही है, ठीक है। मिलियंस ऑफ लोगों की जॉब चले गई है, इनकम बहुत ज़्यादा कम हो गई है, फिर से कोरोना का चांसेस आ रहे हैं, ये सब इशू हैं। अब इंटरनेशनल कमोडिटी के प्राइसेस बढ़ रहे हैं, लॉजिस्टिक कॉस्ट बढ़ रही है, तो इसके बेसिस पर भी महंगाई बढ़ रही है, तो ये सब इशू अभी फेस करने पड़ रहे हैं। तो बैक एंड में हमें क्या जानना है, मैं कहूँगा बैक एंड में हमें बहुत सारी चीज़ें करनी है। एक तो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी बता दूंगा आपको, दूसरा एकोमोडेटिव स्टांस जो यहाँ पर लिखे गए हैं कि आरबीआई के कितने स्टांस होते हैं, और तीसरा परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स। ये तीनों को एक्सप्लेन कर देता हूँ नोट्स के फॉर्म में। नाउ स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है monetary policy committee, UPSC general studies paper three economics का ये टॉपिक है।
2016 में बनाई गई थी ट्रांसपेरेंसी अकाउंटेबिलिटी लाने के लिए। Generally monetary policy committee decide करती है कि भारत में कितना महंगाई की uh, जो है इन्फ्लेशन कंट्रोल करना है, कितना परसेंटेज करना है। अभी टॉलरेशन रेट कितना है, फोर प्लस माइनस टू, यानी कि हाईएस्ट जा सकता है छः प्रतिशत, लोवेस्ट जा सकता है दो प्रतिशत। उनके बैच बीच में ही आ, इनका टास्क रहता है, राइट। मॉनेटरी पॉलिसी जो कमेटी होती है, इसमें क्वेश्चन पूछा गया था UPSC के द्वारा। एमपीसी के कमेटी में छः मेंबर होते हैं। गवर्नर इसके एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होंगे, मतलब जो भी गवर्नर होंगे उसका चेयरमैन एमपीसी कमेटी के ही होंगे, राइट। तीन मेंबर जो होते हैं आरबीआई से होते हैं, तीन मेंबर होते हैं सरकार से। और ये क्या करते हैं, it is set by the government of India in consultation with Reserve Bank of India. और इन्फ्लेशन कितना टारगेट इनको मेंटेन करके चलना पड़ता है, फोर प्लस माइनस टू, ठीक है। तो ये एमपीसी कमेटी होगी, 2016 में बनी थी। मॉनेटरी पॉलिसी के भी स्टांसेज होते हैं, जिस तरह से महंगाई हुई या महंगाई कम हुई उसके बेसिस पे मॉनेटरी पॉलिसी अपने स्टांसेज लेती है। मैं कहूँगा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया क्या करती है, पूरे भारत में इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए कितना कंजम्पशन, कितनी ग्रोथ हो रही है उसको करने के लिए कुछ अप्रोच अपनाती है, उसी अप्रोच को कहते हैं स्टांसेज, ठीक है। तो ये सब चीज़ें स्टांसेज उनकी होती है। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी आ, हर दो महीने में by monthly monetary policy statement लाती है, जिसके बेसिस पे वो बताती है रेपो रेट। अभी बोला है ना चार परसेंट हम रखेंगे, reverse repo rate, marginal standing facility, cash reserve ratio, statutory liquidity ratio, ठीक है। अभी इसका इकोनॉमिक्स का चैप्टर आने वाला है नाइन्थ अप्रैल को, ठीक है, सुपर फिफ्टी बैच में, वो याद रखना, राइट। तो ये मैं सभी टर्म को आपको एक्सप्लेन कर दूंगा ताकि आपका जैसे न्यूज़पेपर है, वैसे तो मैं रेपो रेट अभी एक्सप्लेन कर चुका हूँ, वैसे रिवर्स रेपो रेट ये भी एक्सप्लेन करूँगा, राइट। अब यहाँ पर सबसे पहला होता है मॉनेटरी पॉलिसी स्टैंस, कौन सा, हॉकिश मॉनेटरी पॉलिसी, ठीक है। नाम से लग रहा है हॉकिश, हॉकिश मतलब हॉक जो ईगल होता है, चील होता है उसकी तरह, मतलब बहुत ज़्यादा एग्रेसिव, ठीक है। तो अब इसमें क्या होगा, इसमें क्या करते हैं, हाई इंटरेस्ट रेट लगा देते हैं, ठीक है। कभी-कभी क्या होता है, महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, तो मैं इसको डायरेक्ट इससे ना समझाते हुए जो लिखा है उसको मैं बहुत सिंपल भाषा में आपको समझाता हूँ। सपोज मान के चलो कार है, एक कार है, आ, उसकी हाल ही में एक साल में प्राइसेस उसके आ, दो लाख तक बढ़ चुके हैं, ठीक है। और ऐसा ही हर एक मशीन्स के साथ हो रहा है। सॉरी फॉर द पॉज, बीच में कॉल आ गया था। नाउ मैं बात कर रहा था कि किसी एक कार की वैल्यू अचानक से दो लाख बढ़ गए और ऐसा सभी मशीन्स के साथ हुआ। अब यानी कि महंगाई बढ़ गई। अब आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि आप महंगाई को कम करो, कैसे भी कम करो। तो उस समय क्या होगा, इन्फ्लेशन रेट जब बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है तब उसमें क्या होता है, जो रेपो रेट होता है वो हाई इंटरेस्ट रेट कर दिया जाता है, ठीक है। अब रेपो रेट हाई होगा तो बैंक भी अपना इंटरेस्ट रेट हाई करेंगे। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कहेगा अगर आपको मुझसे पैसे लेने हैं तो मैं आपको बीस परसेंट में दूंगा, तो एसबीआई कहेगा ठीक है मैं अपने कंज्यूमर को इक्कीस परसेंट में दूंगा। अब आप क्या करोगे, आप बैंक के पास जाओगे, आप कहोगे यार मुझे कार के लिए लोन चाहिए, तो वो कहेगा ठीक है ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, बट 20 से 22% का इंटरेस्ट आपको चुकाना पड़ेगा। ये तो वही बात हो गई जो लाला लोग देते थे, जमींदार लोग लेते थे, गिरवी रख लेते थे, तो उनकी बात हो गई। तो आप क्या करो, आप कहोगे नहीं मुझे गाड़ी ही नहीं चाहिए, आप लोन इतना महंगा दे रहे हो। अब क्या होगा, आप गाड़ी नहीं लेंगे तो बैक एंड में जो गाड़ी बनाने वाली कंपनी है वो कहेगी अरे यार लेने ही नहीं आ रहे, तो इस बेसिस पर उनको थोड़ा सा क्या होगा, अपने जो प्राइसेस हैं वो कम करेंगे। तो यही होता है, इसी को कहते हैं हॉकिश, मतलब एग्रेसिव पॉलिसी, जिसमें इंटरेस्ट रेट बहुत ज़्यादा ज़्यादा कर दिए जाते हैं। उसी के अपोजिट में डोविश मॉनेटरी पॉलिसी, मतलब अगर ग्रोथ चाहिए होती है तो क्या होता है, इंटरेस्ट रेट को कम कर दिया जाता है। अब इंटरेस्ट रेट कम होगा, सिंपल सी बात है, अगर आपसे कहेंगे कोई 2% रेट में आपको लोन मिल रहा है तो आप भागते भागते जाओगे, बोलोगे नहीं मुझे तो अभी लैम्बोर्गिनी खरीदनी है, ठीक है। तो कहने का मतलब यही है कि डोविश मॉनेटरी पॉलिसी में क्या होता है, इंटरेस्ट रेट को कम कर दिया जाता है, ठीक है। एकोमोडेटिव मॉनेटरी पॉलिसी स्टांस में क्या होता है, ठीक है, this happen when a central bank attempts to expand the overall money supply, और ज़्यादा इकोनॉमी को यहाँ पर बूस्ट करने पर लगे रहते हैं। तो इस पे क्या होता है, लंबे समय तक एकोमोडेटिव मॉनेटरी पॉलिसी स्टांस में लंबे समय तक इंटरेस्ट रेट को कम कर दिया जाता है। अब बहुत लंबे समय तक होगा तो सभी लोग लोन लेके आएंगे, पैसे लेके आएंगे, खरीदेंगे, सामान खरीदेंगे, डिमांड सप्लाई बहुत अच्छी बढ़ जाएगी। आई थिंक अब आपको ये समझ में आ गया होगा, राइट। और उसके बाद लास्ट हम बता देते हैं purchasing manager index general studies paper, अ, 3 में कैलकुलेशन एक सर्वे बेस्ड होता है जिसमें शॉपकीपर के पास जाता है और पूछा जाता है कि आपकी पिछले मंथ की सेल ज़्यादा हुई है या कम हुई है। इसका इंडेक्स होता है 0 से 100 तक। अगर इसका करेक्ट 50 है तो कोई चेंजेस नहीं आए हैं इकोनॉमी में, 50 से ज़्यादा है तो यानी कि शॉपकीपर की सेल और, अ, जो है परचेज अच्छी हुई है, 50 से कम है तो कॉन्ट्रैक्शन हुई है, राइट। तो यही चीज़ आपको याद रखनी है। अब आप कहेंगे ये परचेजिंग सेल वाला क्या बता दिया, बहुत सिंपल है, 10 से 50 दुकानें चुनते हैं, ठीक है, अ, जहाँ पर स्टील बिकता है, सीमेंट बिकता है, यहाँ पर कोई भी दुकानें हो सकती हैं। उनसे पूछा जाएगा कि पिछले महीने की बिक्री अच्छी हुई है या इस महीने की, ये सर्वे बेस्ड होता है, ये चीज़ याद रखना, कोई मैथमेटिकल फॉर्मूला नहीं है परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स के लिए। ओके, नाउ अब बात करते हैं कुछ कार्बन न्यूट्रलिटी की। मैं इस पूरे आर्टिकल को समझाने से पहले आपको कार्बन न्यूट्रलिटी एक्सप्लेन करूंगा और आज का क्वेश्चन भी कार्बन न्यूट्रलिटी पे ही बेस्ड रहेगा, राइट। नाउ सबसे पहले हम जान लेते हैं what is carbon neutrality. UPSC general studies paper 3 environment section में डायरेक्टली पूछा जा सकता है। अब इसकी डेफिनेशन हालांकि आपको शंकर आईएएस में भी बहुत कम मिलेगी और दूसरी रेफरेंस बुक में भी कम मिलेगी, बट यहाँ पर हमने कंपाइल करके दिया है, कार्बन न्यूट्रलिटी को अच्छे से समझाया हुआ है। अपने UPSC मेंस में जब भी ये पूछा जाएगा तो आप इस डेफिनेशन को पूरे अच्छे से लिख सकते हो इंट्रोडक्शन में। आज के इंट्रोडक्शन में भी यही लिखना है, ठीक है। मैं क्वेश्चन पूछूंगा what is, uh, कार्बन न्यूट्रलिटी और किस तरह से हम टारगेट कर सकते हैं। कार्बन न्यूट्रलिटी का मतलब क्या होता है, जो हम कार्बन एमिट करते हैं और कार्बन एब्जॉर्ब किया जाता है एटमॉस्फेयर से, ठीक है, तो उसी को कहते हैं कार्बन न्यूट्रलिटी। नाम से लग रहा है न्यूट्रल, न्यूट्रल कब होता है, ना गेयर ऊपर होते हैं ना गेयर डाउन होते हैं, ठीक है। तो अब इसका मतलब क्या होता है, जैसे मान के चलो किसी ने यहाँ लकड़ी जलाई और मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, ठीक है, समझाने के लिए आपको। यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड एमिट हुई, अब हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, सपोज इसके अपोज में सोलर पैनल लगा रहे हैं, ठीक है, इसके अपोज में सोलर पैनल लगा रहे हैं, या यहाँ पर हमने कुछ स्मोक टावर लगा दिया जो इसको एब्जॉर्ब करेगा। और इसके बदले क्या हो रहा है, जितने लोग अब लकड़ियों में खाना बना रहे थे उनको हम सोलर पैनल के दे दे रहे हैं, सोलर हीटर, सोलर कुकर, उनसे वो खाना बना रहे हैं। तो हम कह रहे हैं जो सी ओ टू पहले एमिट हो रहा था वो नहीं हो रहा क्योंकि लोगों ने सोलर कुकर लगा दिए हैं, राइट। तो कार्बन न्यूट्रलिटी का मतलब यही होता है कि एक बैलेंस बनाए रखना कि कितना कार्बन एमिट हो रहा है और कितना कार्बन एब्जॉर्ब हो रहा है, और कार्बन डाइऑक्साइड को रिमूव करना एटमॉस्फेयर से और उसको फिर स्टोर करना, उसको कहते हैं कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन। अब यहाँ पर एक चीज़ याद रखना, सिक्वेस्ट्रेशन इसका मतलब क्या होता है, जो एटमॉस्फेयर में हार्मफुल कार्बन डाइऑक्साइड है उसको हम पहले रिमूव करेंगे, उसको स्टोर कर देंगे, और इसी को कहते हैं कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन, ठीक है। आपको बहुत सारे लोगों को इन्वायरमेंट में दिक्कतें आती हैं तो ये छोटे-छोटे टर्म आपको याद होने चाहिए, ठीक है। फिर एक और चीज़ बताता हूँ, कार्बन सिंक क्या होता है। Carbon sink in any system that absorb more carbon than it emits. Carbon sink का मतलब यही होता है, जैसे हमारे जो पेड़ होते हैं, जो नेचुरल पेड़ होते हैं, वो कार्बन सिंक की तरह काम करते हैं। मतलब वो तो क्या करते हैं, एब्जॉर्ब ही तो कर लेते हैं ना सी ओ टू। तो मेन जो कार्बन सिंक है वो सॉइल है, मिट्टी है, जंगल हैं, हमारे ओशियंस हैं, वो कार्बन को जो है एब्जॉर्ब कर लेते हैं, ठीक है। एक्चुअल में अगर मैं बात करूं टिल डेट कोई आर्टिफिशियल कार्बन सिंक अभी तक बनाया नहीं गया है। आ, मैं ये चाहूँगा कि all over world carbon sink के आर्टिफिशियल सिंक के लिए काम करे, ठीक है, ताकि कार्बन को स्टोर किया जा सके, ठीक है। फिर होता है एक और कार्बन ऑफसेटिंग। इसका मतलब क्या होता है, एक एमिशन को रिड्यूस करना। मैं कहूँगा यूएसए में बहुत ज़्यादा एमिशन हो रहा है और ये एमिशन यूएसए में हो रहा है, यूएसए बदले में इंडिया को क्या कर रहा है, बहुत ज़्यादा पैसे दे दे रहा है और इंडिया से बोल रहा है आप हर जगह सोलर पैनल लगाओ। मतलब एक जगह एमिट हो रहा है तो दूसरी जगह रिड्यूस करना, इसी को कार्बन ऑफसेटिंग कहते हैं, ठीक है। ये किसी भी जगह होता है, इसी को कहते हैं European Union emission trading system, ठीक है, कार्बन ऑफसेटिंग सिस्टम का, राइट। तो आई थिंक मैं कार्बन न्यूट्रलिटी को एक्सप्लेन कर चुका हूँ। जितने भी कार्बन से टर्म थे, कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन हो गया, कार्बन सिंक हो गया, कार्बन ऑफसेटिंग हो गया, मैं ये टर्म पूरे समझा चुका हूँ जो कि आपके प्रीलिम्स में पूछे जाएंगे और मेंस के लिए डेफिनेशन बन जाती है। अब जब मैं ये समझा चुका हूँ तो एडिटोरियल अब आपको ईजिली समझ में आ जाएगा, राइट। एडिटोरियल ये कहता है कि भारत को अभी जो है अपना कार्बन न्यूट्रलिटी का गोल फिक्स नहीं करना चाहिए, भारत को अभी डेवलपमेंट में, अपने कंस्ट्रक्शन में अपने गोल्स पर फोकस करना चाहिए। ऐसा क्यों? एनर्जी और क्लाइमेट इंटेलिजेंस यूनिट की एक डॉक्यूमेंट आती है जिसमें 32 कंट्री अपने डॉक्यूमेंट देती है कि हम कार्बन न्यूट्रल स्टेटस आ, कुछ मिड सेंचुरी तक पूरा कर देंगे। इस डॉक्यूमेंट में क्या लिखा गया है कि सिंपल सी बात है, हम अपना आ, जो डेवलपमेंट है, कंस्ट्रक्शन है, वो थोड़ा सा कम करेंगे और कार्बन न्यूट्रलिटी बनाने की कोशिश करेंगे। सिर्फ आठ ऐसे देश हैं उनमें से जिन्होंने किन किन लोगों ने तो सिर्फ बोल रखा है और किन लोगों ने तो कानून भी ला के दिया है, ठीक है। उन्होंने अपने डॉक्यूमेंट पब्लिश किए हैं कि हम इस तरह से अपना कार्बन एमिशन कम करेंगे, ठीक है। यूएन सेक्रेटरी जनरल ने भी पहले से बहुत ज़्यादा एम्फेसाइज किया, भारत में तो बहुत ज़्यादा स्पेशली भारत को भी इनकरेज किया कि आप क्या करो, कार्बन न्यूट्रलिटी मेंटेन करने की कोशिश करो, ठीक है। तो सबसे पहले कार्बन न्यूट्रलिटी मेंटेन करने में बात आती है टेम्परेचर की, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ेगी तो टेम्परेचर बढ़ेगा, सिंपल सी बात है। तो टेम्परेचर गोल कितना था पहले, टू डिग्री सेल्सियस था, अब ये बोला जाता है कि ग्लोबल टेम्परेचर 1.5 डिग्री सेल्सियस तक रेस्ट्रिक्ट करना है, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। बट इंडस एडिटोरियल यह पूछता है कि क्या ये एक कार्बन न्यूट्रलिटी है या क्या हम कार्बन न्यूट्रलिटी अचीव कर लेंगे अगर 1.5 डिग्री सेल्सियस तक अचीव कर लिया तो, ठीक है। तो पहला तो पॉइंट ये है, ओके। दूसरा यहाँ पर यह बात की जा रही है कि अगर हम टेम्परेचर राइज को रेस्ट्रिक्ट करते हैं तो इसका मतलब है 480 giga tons, billion tons, giga tons का मतलब होता है बिलियन टन्स, ठीक है। जो कार्बन डाइऑक्साइड है इक्विवेलेंट वो स्पेंड किया जा रहा है या उसको रोका जा सकता है, राइट। अभी हम पूरे साल में कितना करते हैं ऑल ओवर वर्ल्ड, बयालीस बिलियन टन्स का कार्बन एमिशन चल रहा है, करंट रेट चल रहा है, ठीक है। होता है ना करंट रेट अभी कितना रन बना रहे हैं, तो वैसे ही होता है पर ईयर हम बयालीस बिलियन टन्स का कार्बन एमिटन एमिशन कर रहे हैं, तो जो कि अगर हम उसको रोकने भी के भी कोशिश करेंगे तो इतना सारा बारह साल में हम कंज्यूम कर लेंगे, राइट। तो हमें टेम्परेचर कम करना पड़ेगा, सबसे पहला बात यह है। दूसरा, पहला पॉइंट समझ में आ गया होगा। दूसरा पॉइंट यह है कि यार जो वेस्टर्न कंट्रीज़ है ना, भारत तो चलो अभी नया नया खिलाड़ी आया है, अभी नया नया रेस में आया है। उससे पहले अगर यूरोपियन यूनियन की बात करूं, यूनाइटेड स्टेट की बात करूं, 2005 से उन्होंने इतना ज़्यादा एमिशन करा, ठीक है। हालांकि 2017 से उन्होंने धीरे धीरे डिक्लाइन करने की कोशिश की, बट वो पुराने खिलाड़ी हैं, उन्होंने एमिशन में पूरा उनका बर्डन उन पर ही आना चाहिए, ठीक है। पूरा एडिटोरियल ये कहता है, राइट। और यहाँ पर अभी अगर पूरे वर्ल्ड के बारे में बात करूँ तो यूरोपियन यूनियन को उस पर जैसे जर्मनी ने 2030 कर रखा है कि हम 2030 तक कार्बन न्यूट्रल बन जाएंगे, ठीक है। और यूएसए पर बर्डन है पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड का, ठीक है, मॉडरेट।
चौदह ट्रिलियन का बर्डन है, ठीक है, पूरे वर्ल्ड का, क्योंकि इतना ज़्यादा प्री इंडस्ट्रियलाइजेशन कहाँ चली थी, इतना यूएसए में ही तो चली थी, भारत तो अभी अभी डेवलपमेंट कर रहा है। तो एडिटोरियल ये कहता है, सिंपल सी बात है, यूएस को, यूरोपियन यूनियन को अपनी न्यूट्रलिटी गोल फिक्स करना ठीक है, क्योंकि उन्होंने ये चीज़ें किया भी हैं, वही लोग रिस्पॉन्सिबल हैं, इतना ज़्यादा कार्बन एमिशन या टेम्परेचर बढ़ रहा है। भारत का क्लियरली यहाँ पर एडिटोरियल कहता है कि भारत को क्लियरली अपनी कार्बन न्यूट्रलिटी अभी मेंटेन नहीं करनी चाहिए या गोल सेट नहीं करना चाहिए, हमें अपने अपने विकास पर फोकस करना चाहिए, हमें अपने गोल्स पर फोकस करना चाहिए। ऐसा क्यों कहा जा रहा है? सबसे पहला डेवलपमेंट पे फोकस करना चाहिए इंडिया को, ठीक है। ऐसा क्यों कि India already current low carbon footprint है, मतलब उतना ज़्यादा हमने एमिट ही नहीं किया यार, ठीक है, जैसे यूएसए ने किया है। दूसरा क्या है इस पर, इंडिया डज नॉट ओ, ठीक है, इंडिया पे किसी का बर्डन नहीं है ऑल ओवर वर्ल्ड का, क्योंकि ऑलरेडी हमने इतना कम एमिशन किया है कि पूछो मत, राइट। धीरे धीरे अब तो हम 2018 से मुश्किल से शुरू कर रहे हैं। दूसरा सेल्फ सेक्रीफिशियल डिक्लेरेशन की भी बात की गई थी करंट इंटरनेशनल सिनारियो में कि हम अपने पॉजिटिव जेस्टर से हम ये क्या करेंगे, ये मतलब कहने का मतलब है कि हम डिक्लेयर नहीं करेंगे अपने मन से कि हाँ हम इतने साल तक करेंगे, ठीक है, इतने 2045 तक कर देंगे या 2050 तक। ये एक वेस्टेड जेस्टर होगा क्योंकि हमारे पास डेवलप्ड, क्योंकि इससे क्या होगा, डेवलप्ड कंट्रीज़ का बर्डन कम हो जाएगा, वो सोचेंगे नहीं इंडिया कम कर रही है तो हम, हम थोड़ा सा और खर्च कर सकते हैं, ऐसा उनके माइंड में आ सकता है। तो एट द एंड यहाँ पर यही है कि मिनिमल कंजप्शन हमने करना है, टेक्निकल टेक्नोलॉजिकल एडवांस हम कर रहे हैं, क्लाइमेट इम्पैक्ट कम हो सकता है, ठीक है। तो मैं एक सजेशन क्या देना चाहूँगा कि हमें टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट करना चाहिए, ओके ना। उसके बाद नेक्स्ट जो आर्टिकल आता है एबॉर्शन से रिलेटेड आता है। मैं सबसे पहले मेडिकल टर्मिनेशन अमेंडमेंट एक्ट 2021 की बात करता हूँ। अब ये पुश कर रहा है कि जो पहले 20 हफ्ते था एबॉर्शन आप करवा सकते हैं अगर आपका फीटस एबनॉर्मल है, फिजिकल और मेंटल उसको बर्डन है, ठीक है, एबनॉर्मलिटीज़ है, तो आप 24 वीक तक का क्या कर सकते हैं, एबॉर्शन करवा सकते हैं। बट पूरा एडिटोरियल ये कहता है कि क्या एक विमेन खुद की बॉडी का उस पर राइट नहीं है क्या, उसकी ही बॉडी है, वो अबॉर्शन करवा रही है तो उसका अधिकार होना चाहिए। तो एट द एंड यहाँ पर बात की जाती है मेडिकल टर्मिनेशन प्रेगनेंसी एक्ट 1971। ये उस टाइम का समय है जब 1971 का, जब उतनी टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट नहीं होती थी, बट एक अच्छा बिल था ये, ठीक है, कि अबॉर्शन जो है वो करवा सकते हैं, राइट। बट अभी इसमें बहुत सारे प्रोविज़न थे कि यार अबॉर्शन जो है क्राइम है, ठीक है, इसमें डॉक्टर को और वीमेन को दोनों को जेल हो सकती है, पहला। इसमें एक नेगेटिव चीज़ है कि 20 हफ्ते तक का है, ठीक है, 20 हफ्ते का आप अबॉर्शन करवा सकते हो, ठीक है, अगर 20 हफ्ते की प्रेगनेंसी है, बट उसमें भी दो डॉक्टर से आपसे आपको पूछना पड़ेगा और आपके अगर एबनॉर्मलिटीज़ है तो तभी आप अबॉर्शन करा सकते हो, आपकी विल के बेसिस पर अबॉर्शन नहीं होगा, ये चीज़ आपको याद रखनी है, राइट। तो ऐसा था।
ओके, तो ये सब चीज़ें हमने देख ली। अब बात की जाती है कभी-कभी सेक्सुअल केसेज, रेप केसेज भी होते हैं जहाँ पर ये बोला जाता है आ, कि आ, बच्चे को इंजरी हो सकती है, पहला, ठीक है, इस केसेस के लिए ये लेके आया था। दूसरा, कभी-कभी हम कॉन्ट्रासेप्शन जो पिल्स हैं वो खाते हैं बट फिर भी उसके बाद प्रेगनेंसी हो जाती है तो उसमें भी जो बच्चे होता है उसको इंजरी हो जाती है, राइट। तो ये कुछ एक्सप्लेनेशन दिए गए हैं कि ये एक्ट क्यों लाने की ज़रूरत पड़ी थी, ठीक है, समझ में आ गया होगा ना ये एक्ट क्यों लाया गया 1971 का, ठीक है। अब इसमें 20 हफ्ते का टाइम है कि 20 हफ्ते तक आप जो है अबॉर्शन करवा सकते हो। ये किस कमेटी की रिपोर्ट थी, ये चीज़ याद रखना, शांति एच शाह कमेटी की रिपोर्ट थी और ये मुद्दा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आ रहा है, तो प्रीलिम्स के लिए याद रखना, शांतिलाल एच शाह की कमेटी ने बताया था 1971 एक्ट के लिए, ठीक है, कि 20 हफ्ते तक का एबॉर्शन आप करवा सकते हो, क्योंकि उस समय यार टेक्नोलॉजी इतनी थी कि यार 20 हफ्ते तक आ, क्योंकि बहुत सारे जो वीमेन्स हैं उनकी डेथ हो जाती थी, बट अभी यहाँ पर आर्ग्यूमेंट किया जा रहा है कि 20 हफ्ते को चौबीस हफ्ते करना चाहिए, क्योंकि अभी तो इतनी एडवांस टेक्नोलॉजी है, आप एंड उसको भी और ज़्यादा बढ़ा सकते हो, वीमेन पूरी सेफ रहेगी, राइट। अगर मैं बात करूँ सबसे ज़्यादा जो नीड ऑफ द आवर है, सबसे जो ऐसा फैक्ट है जो आपको डिस्टर्ब कर देगा, आप आ, समझेंगे नहीं, इमेजिन नहीं कर सकते। Even today about 8 lakh illegal और अनसेफ एबॉर्शन होते हैं पर performed every year in India, ठीक है, एक साल में, ठीक है, एक साल में 8 लाख इलीगल और अनसेफ एबॉर्शन होते हैं, ठीक है, और बहुत सारे इससे डेथ भी हो जाती है, राइट। तो सिंपल सी बात है, ये अभी तक का मैंने इशू बता दिया, बट अब आया है नया 2021 का एक्ट। अब इस एक्ट में क्या-क्या प्रॉब्लम है वो मैं आपको बता देता हूँ, ताकि अब एक्ट आएगा तो आप आर्ग्यू कर सकते हो कि हाँ इस एक्ट में क्या चेंज करने की ज़रूरत है। सबसे पहले तो ये है यार कि एब्सोल्यूट जो राइट है वीमेंस को उसकी बॉडी के लिए नहीं दिया गया है, क्योंकि उसकी विल के अकॉर्डिंग हो सकता है ये चीज़ें, ठीक है। हालांकि पुश किया है 20 से लेके 24 हफ्ते तक, ठीक है, बट उसमें भी कंडीशन है कि यार पहले डॉक्टर से पूछना पड़ेगा आपको, मेडिकल बोर्ड से पूछना पड़ेगा। बट एक यहाँ पर एक इशू है कि आप मेडिकल बोर्ड से पूछते हैं, बट इशू क्या है कि आपने जो प्रेग्नेंट महिला है और उसका जो गायनोकोलॉजिस्ट है, आपके बीच में जो भी प्राइवेट बातें हुई हैं आपको मेडिकल बोर्ड को बतानी पड़ेंगी, ठीक है। तो सिंपल सी बात है कि आपकी ये प्राइवेसी को ब्रीच करता है, यानी कि ये आपकी पर्सनल प्राइवेसी चीज़ें हैं ना, कि आप प्रेग्नेंट हैं, आप अपने गायनों से बात कर रही हैं कि हाँ क्या चीज़ें हुई हैं, ठीक है, और कैसे सेफ हो सकता है अबॉर्शन वगैरह वगैरह, जो भी प्राइवेट बातें हुई हैं आपको वो मेडिकल बोर्ड को बतानी पड़ेंगी अगर आपको अबॉर्शन करवाना है, which is a violation of right to privacy under article 21, right. उसके बाद मल्टीपल बोर्ड इस्टेब्लिश होता है, तो सिंपल सी बात है यार, इतने ज़्यादा, अब मैं कह रहा हूँ एक साल में 8 लाख अगर प्रेगनेंसी हो रही हैं, एबॉर्शन किए जा रहे हैं, तो सिंपल सी बात है क्या राज्य इतना ज़्यादा कैपेबल है, राज्य के पास इतना पैसा है कि इतने मेडिकल बोर्ड वो सेटअप कर सके? नहीं पैसा इतना, ठीक है, ये भी चीज़ याद रखना है आपको। ओके, प्राइवेसी तो इसमें हार्म हो रही है। आई थिंक आपको मैं पूरा फैक्टर 1971 का एक्ट क्या था और जो एक्ट आया है अभी उसमें क्या दिक्कतें हैं वो एक्सप्लेन कर चुका हूँ, राइट।
ना उसके बाद नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो लोक अदालत से रिलेटेड है। लोक अदालत बहुत सिंपल सी, अच्छा जस्टिस डिलेड is justice denied, अगर आपको लेट में जस्टिस मिलता है तो वो फिर जस्टिस नहीं कहला जाएगा। लोक अदालत इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है कि आप क्या कर सकते हैं, पीपल्स कोर्ट जहाँ पर अफोर्डेबल कोर्ट होती हैं सब लोग जा सकते हैं। तो पहली लोक अदालत अभी नेशनल की वो 10 अप्रैल को सेटअप होने वाली है, ठीक है, 2021 की, ठीक है, इससे पहले तो चलते आ रहा है, तो इससे 38 साल से पहले अच्छे से काम कर रही है, बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें। उन्नीस सौ उनचास में हरिवल्लभ जो पारिख जी हैं, डिसिपल थे महात्मा गांधी जी के, और उन्होंने गुजरात में ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर करा, और इसके चलते हुए कॉन्स्टिट्यूशन ने भी 1976 में आर्टिकल 39 ए इंसर्ट किया कि लोगों को इक्वल जस्टिस और फ्री लीगल एड मिलना चाहिए। अब जैसे मैं कहूँगा जो अमीर हैं वो तो ठीक है यार, एडवोकेट हायर कर लेंगे, बट जो गरीब है उनको लीगल एड मिल रही है क्या? नहीं। उसके लिए नालसा एक्ट लाया गया। नालसा एक्ट ये है, नालसा एक्ट में ये बोला गया है कि अगर कोई गरीब है, अगर उसके लिए कोई एडवोकेट नहीं आता तो सरकार उसको एडवोकेट देगी, राइट। तो ये है, ठीक हो गया। तो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट में ये चीज़ इंसर्ट की गई। अब आपको चलते हुए लोक अदालत क्या होती है, जैसे होती है ना एक पंचायत, उसी का मॉडर्न वर्जन सोच लो, ठीक है, पंच होते हैं ना ग्राम पंचायत में, उसी का मॉडर्न वर्जन सोच लो। अब लोक अदालत इतनी अच्छी होती है कि आपके जो बेसिक इसका सेंट्रल अप्रोच होती है कॉम्प्रोमाइज़, कि चाहे मोटर एक्सीडेंट क्लेम हो गया, आपकी सपोज स्कूटी, आपकी नहीं किसी एक्स पर्सन की स्कूटी अगर एक्सीडेंट हो जाता है, फिर वो क्लेम कर रहा है, तो ये, ये केसेस बहुत लंबे समय तक टिकते हैं, ठीक है, कोर्ट में पेंडिंग रह जाते हैं। तो लोक अदालत बहुत अच्छा ये काम करती है। पब्लिक यूटिलिटी सर्विस का यूज़ करना है, चेक्स कभी बाउंस हो जाते हैं, लैंड है, लेबर है, ठीक है, मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट होते हैं, एक्सेप्ट डाइवोर्स नहीं होता, ये प्रीलिम्स के लिए याद रखना, लोक अदालत में डाइवोर्स केस सॉल्व नहीं होता, वो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में ही होगा, ठीक है, ये चीज़ याद रखना। फिर उसके बाद न्यूमेरिकल फैक्ट है, मैं कहूँगा बिल्कुल याद मत करो इनको। आ, लोक अदालत अभी 2016 से 2020 तक आ, इतने केसेस, बावन लाख केसेस सॉल्व कर चुकी है, जो कि एक बहुत बड़ा नंबर है, ठीक है। दो मिलियन केसेज इन्होंने, दो मिलियन से भी ज़्यादा केसेज यहाँ पर सॉल्व किए हैं एनएलए ने, ठीक है। बट सबसे ज़्यादा लोक अदालत की ज़रूरत क्यों पड़ती है, छियासठ हज़ार केसेस पेंडिंग हैं, ठीक है, तीन करोड़ केसेस पेंडिंग हैं, तो अब ये कहाँ सॉल्व होंगे, लोक अदालत में ही ये केस सॉल्व होते हैं। सबसे अच्छी बात यहाँ पर यह है कि लोक अदालत की एक कॉम्प्रोमाइज़ बेस्ड इसकी अप्रोच रहती है, यानी कि सेटलमेंट वो करवा देते हैं। बट बहुत सारे लोग ये भी क्वेश्चन उठाते हैं कि यार सेटलमेंट होना क्या जस्टिस डिलीवर होना है, ठीक है, नहीं है। लोक अदालत को दोनों ऑनलाइन ऑफलाइन शुड फोकस करना चाहिए क्वालिटी में, जस्टिस डिलीवरी में। हालांकि लोक अदालत की एक सेंट्रल आइडिया है कॉम्प्रोमाइज़ कराना, कि दोनों पार्टीज़ के बीच में सुलह करा देना बस, ठीक है, कोई जस्टिस ना देना, ठीक है। तो लिटिगेंट्स जनरली क्या होते हैं, डीप पॉकेट्स, इंश्योरेंस कंपनी, बैंक है, इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड होता है, दूसरा होता है, तो ये बहुत हद तक एक्सप्लॉइट कर सकते हैं इनको। तो थोड़ा सा जो कॉम्प्रोमाइज़ की स्ट्रेटेजी है लोक अदालत को बदलनी चाहिए, ऐसा बोला जाता है, राइट। तो यहाँ पर ये पूरा कंप्लीट में मैंने बता दिया है लोक अदालत के बारे में। थोड़ा सा मैं इसके नोट्स को भी समझा देता हूँ। तो न्यूज़ में मेंशन था लोक अदालत, ऑफिशियल लिंक मैंने नालसा का आपको दिया है, और टॉपिक वेलफेयर स्कीम है वल्नरेबल सेक्शन के लिए। कॉन्टेक्स्ट बहुत सिंपल है कि यार लोक अदालत जो है अभी ई लोक अदालत की बात की जा रही है कि ऑनलाइन भी लोक अदालत कंडक्ट की जाएंगी, ठीक है। बट एक्चुअल में ये होता क्या है कि एक लोक अदालत है क्या, सिंपल सी बात है, एक ऑल्टरनेटिव डिस्प्यूटल रिड्रेसल मैकेनिज्म है, जहाँ पर आप प्री लिटिगेशन स्टेज में जाके इसको सॉल्व करवा सकते हो, ठीक है। लोक अदालत जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में भी ये मेंशन है कि आपको सिक्योर जस्टिस दिलवाना है, जबकि आज के न्यूज़पेपर में भी मेंशन था आर्टिकल 39 ए का, यहाँ पर ये मैंने इंक्लूड कर दिया है, ठीक है। आर्टिकल 14 भी है कि right to equality before the law, ठीक है। तो इसके चलते हुए लोक अदालत यहाँ पर सेटअप की जाती है और डिसीजन जो लोक अदालत सुनाती है ये वर्डिक्ट ऑफ सिविल कोर्ट, और ये बाइंडिंग रहता है सभी पार्टीज़ में, जो लोक अदालत ने कह दिया वो, ठीक है। और प्रीलिम्स के लिए क्वेश्चन ये याद रखना कि अगर लोक अदालत ने अपना वर्डिक्ट सुना दिया उसके बाद हाई कोर्ट डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में अपील नहीं होती है, ये चीज़ याद रखना, ठीक है। और आप अगर इनिशिएट कर रहे हो तो फ्री में ये इनिशिएट कर सकते हो, ठीक है। कोर्ट की फ़ीस क्या होती है, क्या कोर्ट की फ़ीस होती है? नहीं, कोई कोर्ट की फ़ीस नहीं होती है, ये चीज़ याद रखना। और इसका डिसीजन बाइंडिंग होता है, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, तालुका लेवल पर ये सेटअप की जाती है। उसके बाद नेक्स्ट ओपेड पेज का आर्टिकल, बहुत अच्छा आर्टिकल है यहाँ पर। अभी यहाँ पर क्या देखिए, तेरह मेंबर को एक ट्रांसजेंडर कम्युनिटी को छत्तीसगढ़ पुलिस में सेटअप किया है। तो सोचो कितने ट्रांसजेंडर पुलिस में आ रहे हैं। तो अगर मैं बोलूँगा सोसाइटी का वेलफेयर के लिए एक एग्जांपल दो, तो छत्तीसगढ़ पुलिस में तेरह मेंबर की एक ट्रांसजेंडर की कम्युनिटी पुलिस में लग गई, ठीक है, राइट। इसके बाद क्योंकि नालसा दो हज़ार चौदह का ये एक्ट आता है, ये बोलता है कि ट्रांसजेंडर एक अलग से, एक मेल है एक फीमेल है, एक क्या होगा, ट्रांसजेंडर होगा, ठीक है। तो इसके चलते हुए ये पूरा आर्टिकल है और इसमें से सिर्फ आपको यही याद रखना है, ठीक है। एग्जाम्पल की बात की जाए तो आपको इसलिए मैंने ये आपको पढ़ाया, ठीक है। केरला हाई कोर्ट ने भी अलाउ किया है कि ट्रांस वीमेन जो होती हैं नेशनल क्रेडिट कॉप, ठीक है, एनसीसी में जो है अपनी आइडेंटिटी प्रूव कर सकती हैं। केरला हाई कोर्ट ने बहुत अच्छा डिसीजन सुनाया कि मेल है फीमेल है और आप ट्रांसजेंडर हैं या ट्रांस वुमेन हैं, आप बता सकती हैं। तो एट द एंड यहाँ पर यही बोला जाता है कि सोसाइटी में जो बाइसनेस है ट्रांसजेंडर को आपने एक्सेप्ट करना चाहिए, ठीक है। चाइना जो है उसके पास कैपेबिलिटी है कि साइबर अटैक करवा सकता है, तो हमारा टीम है सर्टिन, उसको अभी तैयार रहना पड़ेगा, ओके।
वर्ल्ड लेवल के बारे में बात करें तो रशिया भी पाकिस्तान को मिलिट्री सप्लाई गेयर करने वाली है, एक्सरसाइज करेगी और बोला जा रहा है कि टेररिज्म को ख़त्म करने के लिए हम यहाँ पर चीज़ें करने वाले हैं, ठीक है। ईरानियन शिप को अटैक किया गया, मे बी इसराइल ने अटैक किया गया है। आ, मेरा आपसे क्वेश्चन है कि रेड सी के जो आसपास के एडजेसेंट कंट्रीज़ हैं वो आपको मेंशन करने हैं कमेंट बॉक्स में, आपके लिए ज्योग्राफी का ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो चलिए आज की इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे, धन्यवाद।